E-commerce company इस बार के festive season में बिक्री के नए record कायम कर रही है Online बिक्री बढ़ने से छोटे दुकांदारों को बड़ा नुक्सान होने का दावा भी किया जा रहा है इस बीच व्यापारी संगठनों ने E-commerce company उपर नियमों के उलंगन करने का भी गंभीर आरोप लगाया है इस बार के festive season में तेवहारी बिक्री नए record बना रही है लेकिन इस बिक्री में बड़ा हिस्सा E-commerce company के पाले में चला गया है दुकांदारों को अभी भी ग्राहकों का इंतजार है और festive season में कोरोना में हुए नुखसान के जिस भरपाई को वो उमीद लगाए बैठे थे वो चकनाचूर हो गई है E-commerce company के इस बारती बिक्री पर Indian Salers Collective ने गंभीर आरोप लगाए है इन कमपनियों के खिलाफ देश के कई हिस्सों में विरोध प्रदर्शन किये गए और जगा जगा इनके पुतले पूंके गए दरसल इस बार के festive season में E-commerce कमपनियों की वज़ा से छोटे दुकानदारों को हर महीने 30-40% तक का नुकसान होने की आश्रंका जताई जा रही है पिछले कुछ बरसों से जिस दरह से E-commerce सेक्टर ने तेजी से अपनी पैट बनाई है उससे कई दुकानदारों ने तो अपना दुकान बंद करने का मन बना लिया है सर्वे में दावा किया गया है कि इस साल के आखिर तक E-commerce कमपनियों का कारूबार बढ़कर 5,21,000 करोर रुपए का हो जाएगा लेकिन इस कारूबार की बढ़ोतरी पर रिटेलर्स गंभीर आरूप लगा रही है उनका कहना है कि E-commerce कमपनिया अपने प्लैटफॉर्म पर सबसे ज्यादा बिकने वाले उत्पादों को ट्रैक करती है फिर ये आनलाइन मारकेट प्लेस वैसे ही प्रॉड़क्ट की नकल करके उसे कम केमत पर अपने ब्रैंड के तहत लाँच करके बेचते हैं फिर ये सर्च में गरबड़ी करके उन्हें अपने प्लैटफॉर्म्स पर खुद की प्रॉड़क्ट लाइन की तरफ लाते हैं इसकी वज़ा से रिटेलर्स के प्रॉड़क्ट को लोग नहीं खरीदते और सारा फाइदा E-commerce कमपनिया बटोर कर ले जाती है इन गंभीर आरूपों के बीच दुकानदारों ने भारत थोड़ो मोर्चा महिम में सरकार और ग्राहकों से E-commerce प्रॉड़क्ट से किनारा करने की अपील की है पुल मिला करके जो Amazon, Flipkart, Walmart या जो foreign investment के कारण चलने वाले दूसरे E-commerce के बिजनसे हैं उसके कारण हमारे छोटे दुकानदार, किराना, मर्चेंट्स, सप्लायर्स, MSMEs ये सब तो प्रभावित हो ही रहें इसके साथ ही दुकानदारों का आरोप है कि ये कंपनिया जिन प्रॉड़क्स को खुद नहीं बना रही है उनमें अपने पसंदीदा डिलर्स का सामान बेचने के लिए सर्च में हिरा फेरी करती हैं हालांकि E-commerce कंपनिया हमेशा इन आरोपों को नकारती रही है और अब ये सरकार के जिम्मेदारी है कि वो दुकानदारों के आरोपों की सही जाच करके इस मामले में स्थितिक को साफ करें आज तक ग्योग